Hello Everyone, Today I am presenting Class 6th Subject Science Lesson Plan हमारा आज का टोपिक है Getting to Know Plants और इसमें हमारा सब टोपिक है Categories of Plants तो इस पर अगर आपको Lesson Plan बनाना है तो आप इस तरह General Objective जो Basic Subject Science के होते हैं Specific Objective आप लिखोगे फिर Behavioral Objective आएंगे Teaching Learning Material जो भी आप Classroom के अंदर यूज करोगे कोई TLM आपने बनाया है वो या Blackboard की हैसे आप बना रहे हो चोग डस्ट जो भी आप Class में यूज करोगे वो आपको यहाँ पे लिखना होगा और अगर बात करें तो इस तरह आप इसको थोड़ा Decorate कर सकते हो जैसे Classification of Plants यहाँ पे बताया है Pop Hubs, Shubs, Mini Plant, Rose इस तरह उनके बारे में थोड़ा थोड़ा लिख सकते हो बात करें तो यहाँ पे जो TLM यूज किया गए है Plants in the School Garden और भी बहुत सारी चीज़े यूज किया है वो आप देख सकते हो फिर आप Previous Knowledge Testing करोगे किस किस चीज़ के बारे में उन्हें पता होगा इसमें Table बनेगी Teachers Activity की फिर Students Activity की कि जो भी आप Question पूछेंगे या जो भी Activity आप कराएंगे उसमें Student का Response क्या रहेगा इस तरह आप इसको Decorate करें फिर आता है Introduction आप अपने Topic का Introduction करेंगे कि आज हम टाइपस प्लांट के बारे पढ़ेंगे फिर ट्री आते हैं जिसमें Mango Tree का इंद Nagam भी बना सकते हो और ट्रीगा भी बना सकते हो और शोगा का बना सकते हो मैपल का बना सकते हो और जो Climb Burst होते हैं जैसे Money Plant इसका बारे में लिख सकते हो presentation की बात करें इसमें इसी तरह सीरियल नंबर teaching point जो भी चीज़ आप पढ़ाओगे पहले हव्स के बारे पढ़ाओगे यह teaching point में आजाएंगे teachers activity आप लिखोगे student activity लिखोगे जो भी teaching method या TLM आपका use होगा TLM का यहाँ पे आप miniature लगा होगे इस table के अंदर और अगर teaching method जो भी आप use करे हो discussion, demonstration, demonstration, lecture come demonstration method इस type के वो इसके अंदर आएंगे teaching, learning, evaluation जहाँ पे जो भी आप question पूछोगे जैसे यहाँ पूछा गया है what is the color of the stem यह सब यहाँ पे आएंगे फिर trees के बारे में आप पढ़ोगे फिर आजाती है हमारी fourth category climber, फिर बहुत सारे इसके अंदर है creepers आप पढ़ा सकते हो, फिर medicinal plants इस तरह अगर आप picture ने बढ़ा सकते हो आप photo लगा सकते हो, और इनके बारे में यहाँ पर इस तरह आप लिख सकते हो, यह हो गए plants के बारे में student observe कर रहे है response दे रहे है, यह आप लिख सकते हो, क्या क्या आप question पूछोगे, like why do these plant spread on ground, इस तरह के आप question उन से पूछोगे, यह सब यहाँ पे आपको table में लिखना होगा, और फिर आगे बात करें, तो आगे इस तरह एक recap आपको देना होगा, like what is the difference between herbs, herb and trees, कुछ question इसमें आप दे सकते हो, mainly इसमें questions ही दिये जाते है, एक तरह की summary होता है फिर learning extension में, कि बच्चे कुछ बाहर से सीख पाए, आप कुछ उने assignment दे सकते हो, या कुछ questions दे सकते हो, यह learning extension के अंदर आएगा, तो यह आपका आज का lesson plan complete होता है, अगर आपको ओ lesson plans की videos चाहिए, तो आप चैनल को subscribe कर लिजिए, thanks for watching